हेलो एवरीवन, स्वागत है आप लोगों का मेरे यूट्यूब चैनल LWD job में। बहुत सारे स्कूलों की vacancy जारी हो रही है, आवासीय विद्यालयों से स्पेशली vacancy आ ही रही है। लास्ट वीडियो हमने कस्तूरबा गांधी बालिका आवासीय विद्यालय की बात की, जहां से vacancy का नोटिफिकेशन जारी किया गया। केवल महिला अभ्यर्थी ही वहां पर आवेदन कर सकती हैं। इस वीडियो में हम बात करेंगे vacancy के बारे में, जहां महिला और पुरुष दोनों ही जो है आवेदन कर सकते हैं। गवर्नमेंट स्कूल से शिक्षक भर्ती का जो एडवर्टीजमेंट जारी किया गया है। दो नेताजी सुभाष चंद्र आवासीय विद्यालय से vacancy आई है, जहां पर बीएड वाले दो वर्षीय जिन्होंने प्रारंभिक शिक्षा में डिप्लोमा हासिल किया है वह भी जो है यहाँ पर एलिजिबल है, यानी बीटीसी वाले, डीएलएड वाले, बीएसटीसी वाले सभी जो है योग्य रहेंगे। तो इस आवासीय विद्यालय से क्लास सिक्स टू एट्थ और नाइन टेंथ के लिए vacancy जारी की गई है। नाइन टेंथ के लिए किसी भी प्रकार के टेट की अनिवार्यता नहीं है। फीस आपकी यहाँ पर नहीं लगेगी। गवर्नमेंट स्कूल की ये vacancy है और कोई भी जो है परीक्षा भी नहीं होगी। चलिए देख लेते हैं vacancy का नोटिफिकेशन, सारी चीजें जो है डिटेल में समझेंगे जहां से vacancy आई है। नंबर ऑफ पोस्ट की अगर हम बात करें, पूर्णकालिक शिक्षक या शिक्षिका, तो आप देख सकते हैं यहाँ पर जो है महिला और पुरुष अभ्यर्थी दोनों ही आवेदन कर सकते हैं। कस्तूरबा विद्यालय में केवल महिला अभ्यर्थी ही जो है इस बार लिए जा रहे हैं। पहले ऐसा होता था कि वहां पर पुरुष अभ्यर्थी भी जो है आवेदन कर सकते थे, बट इस साल से जो है किसी भी राज्य ने पुरुष अभ्यर्थियों को कस्तूरबा विद्यालय के लिए जो है आवेदन करने के लिए योग्य नहीं माना है। ऐसे में जो है नेताजी सुभाष चंद्र आवासीय विद्यालय से जब भी vacancy जारी होती है तो वहां महिला और पुरुष दोनों ही आवेदन कर सकते हैं। तो यहाँ पर हिंदी के लिए जो है vacancy आप देखें दो vacancy है। अंग्रेजी के लिए नाइन टेंथ को पढ़ाने के लिए दो vacancy है। उसके बाद जहां पर नाइन टेंथ नहीं लिखा है यानी सिक्स टू एट्थ क्लासेस हैं ये। पूर्णकालिक शिक्षक या शिक्षिका मैथ और साइंस की vacancy है, दो दो vacancy है आप देख रहे हैं सभी सब्जेक्ट में। उसके बाद जो है यहाँ पर साइंस स्ट्रीम में भौतिक विज्ञान एवं गणित के लिए नाइन टेंथ को पढ़ाने के लिए दो vacancy है। सोशल साइंस के लिए दो vacancy, शारीरिक शिक्षा के लिए दो vacancy, कंप्यूटर के लिए दो vacancy, सह कंप्यूटर ऑपरेटर लेखपाल के लिए दो vacancy. ये सभी जो है फुल टाइम टीचर्स की vacancy है। और आप सभी जानते हैं आवासीय विद्यालय में जो है टीचर्स को यहीं पर रहना होगा, यानी आवास की सुविधा भी जो है आप लोगों को यहाँ पर प्रोवाइड की जाएगी। उसके बाद जो है यहाँ पर आदेशपाल, रात्रि पहरी, मुख्य रसोईया, सहायक रसोईया, इन सब की vacancy है और जिसमें महिला पुरुष दोनों कोई भी आवेदन कर सकते हैं। इनके लिए जो है क्वालिफिकेशन ज़्यादा नहीं चाहिए होते हैं, केवल क्लास एट्थ तक जो है आप लोग यहाँ पर योग्य हो जाते हैं। तो कुल पदों की संख्या यहाँ पर कितनी है, तीस यहाँ पर vacancy जारी की गई है।
vacancy आई है तो लास्ट vacancy भी झारखंड सरकार की तरफ से आई थी और ये vacancy भी झारखंड शिक्षा परियोजना जिला कार्यालय पूर्वी सिंहभूम से vacancy जारी की गई है। और आप किसी भी राज्य के कैंडिडेट हैं, अगर आपका सब्जेक्ट है, योग्यता आप रखते हैं तो बिल्कुल आवेदन कर सकते हैं। शैक्षिक और गैर शैक्षिक रिक्त पदों के लिए आवेदन मांगे जा रहे हैं महिला एवं पुरुष अभ्यर्थियों से। दो नेताजी सुभाष चंद्र बोस आवासीय विद्यालयों से vacancy जारी की गई है। नेक्स्ट देख लेते हैं यहाँ पर क्वालिफिकेशन क्या कही गई है। तो क्वालिफिकेशन जो है यहाँ पर शैक्षणिक अर्हता किसी मान्यता प्राप्त बोर्ड या विश्वविद्यालय से संबंधित विषय जिसके लिए आप आवेदन करना चाहेंगे, 50% मार्क्स के साथ में आपने स्नातक किया हो, क्रम संख्या सात से आठ में अंकित पदों के लिए किसी भी विषय में 50% अंक के साथ स्नातक हो सकते हैं। क्रम संख्या सात और आठ, तो सात और आठ में जो है शारीरिक शिक्षा और कंप्यूटर है, ठीक है, तो इसमें भी ग्रेजुएशन। नेक्स्ट, अनुसूचित जाति, जनजाति एवं विकलांग कोटि के अभ्यर्थियों को इस नियम में उपरोक्त वर्णित न्यूनतम प्राप्तांक में पांच प्रतिशत की छूट दी जाएगी। ऐसे कैंडिडेट जिन्होंने स्नातक के साथ में उच्चतर शैक्षणिक योग्यता यानी कि पोस्ट ग्रेजुएशन सब्जेक्ट में हासिल किया है तो ऐसे कैंडिडेट को प्राथमिकता दी जाएगी। मेरिट के आधार पर ही सिलेक्शन रहेगा, कोई भी एग्जाम इंटरव्यू नहीं होगा। कंप्यूटर शिक्षक शिक्षिका के लिए इन्होंने कहा है बीसीए या बीएससी इन कंप्यूटर साइंस या फिर एनी ग्रेजुएट, कोई भी ग्रेजुएट दो साल का जो है डिप्लोमा कंप्यूटर साइंस में होना चाहिए। तो ये रहा स्नातक बाकी सब्जेक्ट के लिए, कंप्यूटर साइंस के लिए बता दिया है दो साल का कंप्यूटर साइंस में डिप्लोमा अगर ग्रेजुएशन है या फिर बीसीए या बीएससी इन कंप्यूटर साइंस। अन्य सब्जेक्ट के लिए इन्होंने बीएड भी कहा है और अगर आपने प्रारंभिक शिक्षा में दो वर्षीय डिप्लोमा परीक्षा उत्तीर्ण की है तो भी आप यहाँ पर एलिजिबल हो जाते हैं। शारीरिक शिक्षिका के लिए बैचलर इन फिजिकल एजुकेशन या डिग्री इन फिजिकल एजुकेशन अनिवार्य होगा। नेक्स्ट, शिक्षक पात्रता परीक्षा टेट, तो यहाँ पर वन टू एट्थ के लिए जो भी पद बताए गए हैं इन पदों के लिए जे टेट, झारखंड टेट उत्तीर्ण होना अनिवार्य होगा। राज्य सरकार द्वारा टेट की वैधता आजीवन मान्य की गई है। क्लास नाइन से टेंथ के लिए कहा गया है कि जो vacancy बताई गई है जिस सब्जेक्ट की, जैसे भौतिकी एवं गणित की बताई गई है, तो यहाँ पर जे टेट, झारखंड टेट जो है वो बिल्कुल अनिवार्य नहीं है, यहाँ पर साफ-साफ लिखा हुआ है। दूसरा, यहाँ पर कंप्यूटर और शारीरिक शिक्षक या शिक्षिका के लिए भी जो है किसी भी प्रकार का टेट नहीं चाहिए। शिक्षक शिक्षिकाओं की नियुक्ति जो है यहाँ पर संविदा के आधार पर ही की जाएगी। तो जैसे कस्तूरबा विद्यालय में सिलेक्शन रहता है पहले संविदा के आधार पर और उसके बाद यहाँ पर रेगुलर रह सकते हैं, इसी तरीके से यहाँ पर भी रहेगा।
नेक्स्ट जो है पूर्णकालिक लेखापाल सह कंप्यूटर ऑपरेटर के लिए जो है यहाँ पर कहा गया है बीकॉम पचास प्रतिशत मार्क्स के साथ में, और तकनीकी अर्हता भी चाहिए। कंप्यूटर कोर्स अगर आपने किया है, एक वर्षीय पीजीडीसीए किया है, डीसीए किया है, या फिर कोई इसके इक्विवेलेंट एग्जाम क्वालिफाई किया है। हिंदी इंग्लिश में कंप्यूटर टाइपिंग के साथ टैली सॉफ्टवेयर की जो है आपको नॉलेज होनी चाहिए। फिर जो है सपोर्ट स्टाफ आदेशपाल और रात्रि प्रहरी के लिए जो है वो मैट्रिक चाहिए, ठीक है। मुख्य रसोईया, सहायक रसोईया आठवीं पास चाहिए। तो जो दो विद्यालय की बात हमने की है, नेताजी सुभाष चंद्र बोस आवासीय विद्यालय वन, ये है गोलमुरी, गोलमुरी जमशेदपुर पूर्वी सिंहभूम में, और दूसरा है लखाई डी डुमरिया पूर्वी सिंहभूम में, ठीक है। अभी यहाँ पर जो है सैलरी कस्तूरबा विद्यालय से कम है, लिखा है शिक्षिकाओं का चयन संविदा के आधार पर रहेगा, 15,840 प्रति माह जो है देय होगा। उसके बाद वार्षिक वेतन में वृद्धि 250 करेंगे प्रति वर्ष, ठीक है। और इस तरीके से जो है कंप्यूटर के लिए जो है यहाँ पर 11,000 समथिंग यहाँ पर आपकी सैलरी रहेगी। बाकी जो है सैलरी, सैलरी जो है वो कस्तूरबा विद्यालय से थोड़ी कम ही है। इन्होंने ऐसा नहीं लिखा है कि तीन साल बाद जो है ये 22,000 या 23,000 कर देंगे, ऐसा इन्होंने इसमें नहीं लिखा है। न्यूनतम आयु 21 है और मैक्सिमम आयु जो है अनरिजर्व कैटेगरी की 35 ईयर है। तो बाहरी राज्य के कैंडिडेट नाइन टेंथ के लिए ही जो है एलिजिबल रहेंगे, क्योंकि वहां पर झारखंड टेट नहीं मांगा गया है, ठीक है। बाकी आपके जितने भी डॉक्यूमेंट हैं उनकी फोटोकॉपी लेके एप्लीकेशन फॉर्म यहाँ दिया हुआ है, इसे फिल करके और एड्रेस पर भेजना होगा। date आपको बता देते हैं, यहाँ पर date लिखा है 12 फरवरी 2024 से 5 मार्च 2024 तक। स्पीड पोस्ट या रजिस्टर पोस्ट ही जो है आप लोगों को करना होगा। एड्रेस जो है आप लोगों को यहाँ पर मिल जाएगा। जिला शिक्षा पदाधिकारी सह जिला कार्यक्रम पदाधिकारी, झारखंड शिक्षा परियोजना, पूर्वी सिंहभूम, पुराना समाहरणालय, ब्लड बैंक के समीप, C H area, Vishnupur, Jamshedpur, पूर्वी सिंहभूम eight three one zero zero one. तो जो पिछली कस्तूरबा विद्यालय की vacancy थी तो वही जो है यहाँ पर नेताजी सुभाष चंद्र vacancy जो है उसी एरिया से है, ठीक है। last date ध्यान में रखना है, जो भी कैंडिडेट यहाँ पर अगर अप्लाई करना चाहते हैं तो अप्लाई समय से पहले कर देंगे 5 मार्च 2024। तो जैसे ही आप लोग मेन वेबसाइट पर आते हैं पूर्वी सिंहभूम झारखंड की, तो यहाँ पर आप लोगों को कस्तूरबा विद्यालय में अगर आप आवेदन करेंगे तो यहाँ पर आ, सबसे नीचे है KGBV teacher recruitment notice 2024, Netaji Subhash Chandra Bose आवासीय विद्यालय teacher and staff recruitment notice, इसके ऊपर ही आप लोगों को मिल जाएगा। इसे आप लोगों को क्लिक करना है। उसके बाद जो है यहाँ पर आप लोगों को व्यू पर क्लिक करना है। नेक्स्ट, पूरा जो है नोटिफिकेशन और लास्ट में एप्लीकेशन फॉर्म। एप्लीकेशन फॉर्म जो है इन विद्यालयों का नोटिफिकेशन के नीचे ही जो है मोस्टली दिया होता है, तो इसे ही आप लोगों को फिल करना है। और अगर आप एलिजिबल हैं, इंटरेस्टेड हैं, तो बिल्कुल आप लोगों को यहाँ पर पढ़ाना चाहिए। बहुत सारी vacancy जो गवर्नमेंट स्कूल की रहती हैं, इनका अनुभव भी जो है आप लोगों को फ्यूचर में काफ़ी काम आता है, क्योंकि ऐसी vacancy भी परमानेंट जारी की जाती है जहां पर कहा जाता है कि कम से कम वन ईयर या टू ईयर का जो है गवर्नमेंट स्कूल में पढ़ाने का आपके पास जो है एक्सपीरियंस रहा हो। तो ऐसे में जो है कैंडिडेट फॉर्म अप्लाई नहीं कर पाते हैं। तो आप लोगों को अगर आप एलिजिबल हैं, इंटरेस्टेड हैं, आपका सब्जेक्ट है, तो बिल्कुल आप लोग अप्लाई कर दें। तो चलिए मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.